छापरी खुर्द पंचायत में एक और उम्मीदवार है भंवरू खाँ दुड़िया, जो कि बहुत ही मजबूती से अपना दावा ठोकते हुए दिखाई दे रहे हैं। छापरी खुर्द पंचायत में कुल दस उम्मीदवार हैं, उनमें से सबसे मजबूत उम्मीदवार के रूप में उभर कर सामने आ रहे हैं। जैसा कि इनके समर्थकों को देखकर ऐसा लगता है कि ये इस बार सरपंची के लिए अपना मजबूत दावा रख रहे हैं। अब बचे हुए तीन दिनों में प्रचार प्रसार में सभी उम्मीदवार अपना दमखम लगा रहे हैं, लेकिन भंवरू खां से जानते हैं कि उन्होंने किस तरह से तैयारी की है और अपने आप को इस मुकाबले में कहाँ आंकते हैं। कैसे आप इस मुकाबले को फाइट कर रहे हैं, कहाँ पर आपने अपनी पोजीशन को मानते हैं?
देखो सर जी, मेरा एक ही मिशन है कि मैं इस पंचायत को ज़्यादा से ज़्यादा सरकारी लाभ पहुँचाने की मैं पूरी कोशिश को लेकर के और गरीब जनता को जितनी हो सके उतना मैं सरकारी लाभ दिलाने की उम्मीद लेकर के मैं आज मैदान में आया हूँ। और जो बीपीएल बीपीएल परिवार है, जैसे कोई चयनित नहीं है, किसी के मान लो पानी की समस्या है, किसी के रास्ते की गंदगी की समस्या है, और जितनी भी सरकारी योजनाएँ हैं किसान भाइयों को, मैं किसान परिवार से हूँ, और किसानों को और गरीब भाइयों को और जो मतलब पिछड़े हुए लोग हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा मेरी एक ही मतलब मेरे लगन है कि मैं सरकारी लाभ मैं ला करके उस जनता को मैं समर्पण करूँ। और मेरा एक ही ध्येय है कि मैं पूरी जनता को मैं एक सरपंच के रूप में नहीं, मैं एक सेवक के रूप में मैं पेश होना चाहता हूँ। और मैं ऊपर वाले से, अल्लाह से और भगवान से मैं ये पूरी दुआ दुआ करता हूँ कि मेरी जनता को मैं इस पोजीशन में ला के दे दूँ कि वो आने वाले टाइम में जैसे याद करे। एक टाइम में जैसे आज मंत्री जी को याद कर रहे हैं लोग, हार जीत की बात नहीं है, लेकिन मैं ऐसा एक लक्ष्य लेके चल रहा हूँ कि आने वाले टाइम में लोग पीछे से याद करें कि कोई एक आदमी आया था, एक सरपंच के रूप में आया था, एक सेवक के रूप में आया था। तो मैं इस जनता से मेरी यही उम्मीद है कि ये मेरे को सेवक मान करके और इस मैदान में उतारें तो मैं इनको पाँच साल तक जितनी मेरी हो सके तन मन धन से मैं इनकी सेवा करूँ। और आज तक कोई भी सरपंच आया तो वो सेवक बन के नहीं आया है, वो अपना टाइम पूरा किया है और टाइम पूरा करके चला गया। जनता को अंधेरे में रखा है कि आज सरकारी जो लाभ मिल रहे हैं वो किस तरीके से लाभ मिल रहे हैं, क्या योजनाएं आ रही है और किस योजना का कैसा लाभ हो रहा है, किसानों को क्या लाभ होना चाहिए। लेकिन आज तक किसी सरपंच ने इस मुद्दे को लेकर के सिवाय अपने कमाई के रास्ते के अलावा मतलब जो फ्री का रास्ता था वो अंधेरे में रखा है। मैं एक आज ऐसा टाइम लेके चलूँगा कि जो भी योजना आएगी पूरी पंचायत को कोई पक्षपात नहीं, छत्तीस कौम को एक साथ में लेकर के और गरीबों को जितना हो सकेगा उतना मेरा लक्ष्य होगा कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा उनका लाभ दिलाऊं और मेरी जनता को मैं एक उजाले में ला करके खड़ा करूं। युवाओं के लिए जो युवाओं को जो जितनी आज सामने आने वाली ज़रूरतें हैं उसका मैं पंचायत के लेवल का जो भी काम होगा, मैं कोई एक कैबिनेट मंत्री के रूप में नहीं जा रहा हूँ, एक सेवक के रूप में जा रहा हूँ कि पंचायत के लिए पंचायत के अंडर में जो भी सरकारी लाभ होगा मैं युवाओं को और बुज़ुर्गों को, बूढ़ों को, गरीबों को, सबको जो लाभ जिसकी रेंज में आ रहा है उसको मैं ज़्यादा से ज़्यादा जनता के बीच में ला के रखने की मैं उम्मीद लेके चल रहा हूँ।
आप PWD के ठेकेदार भी हैं, आपको सरपंच बनने की कैसे दिमाग में आई आपके?
सर, मुझे सबसे पहला मेरे दिमाग में आया कि मैं आज कम से कम सात साल से मैं ये गाँव की सेवा कर रहा हूँ और आज मेरे पास में सात पंचायत है और सात पंचायत से मैं जुड़ा तो मुझे पता चला कि भाई जनता को किस चीज़ की ज़रूरत है, जनता में क्या परेशानी हो रही है, जनता को मतलब क्या लाभ मिलना चाहिए। वो मेरा सात साल का जो मेरा पीरियड निकला, ये मेरी एक ट्रेनिंग निकली, उस ट्रेनिंग को मैं ऐसे रूप में पेश करना चाहता हूँ कि सात साल को मैं एक पंद्रह साल के रूप में मैं पेश करना चाहता हूँ। आज किसी के रास्तों की परेशानी है, गाँव में किसी के पास में खेतों के रास्ते नहीं है, गाँव में यह हालत हो रहा है कि किसी के मान लो मकानों के अंदर किसी के मान लो पट्टे नहीं है, कोई मान लो उसकी कोई सबूत नहीं है। तो मैं एक ये ध्येय लेके चल रहा हूँ और सात साल की मेरी एक ट्रेनिंग है कि जनता के जो अंधेरे के अंदर बैठी है उस जनता को मैं उजाले में लाऊं और सरपंच का जो मेन काम होता है उस काम को मैं सामने ला के रखूँ कि भाई आज जनता को पता चले कि भाई सरपंच को क्या पावर है और सरपंच जनता के लिए क्या कर सकता है। तो मैं मेरी जनता से एक ही अपील करता हूँ कि मुझे अगर जनता तन मन धन से मेरा सहयोग करेगी तो मैं मेरा पाँच साल मेरी ज़िंदगी का जो भी एक एक मिनट मैं जनता के सामने मैं मतलब मेरा समर्पण करूँगा।
मुकाबला आसान नहीं है, तीन गांवों की पंचायत है, चुगनी, सरदारपुरा कला और छापरी खुर्द, तीनों में दस उम्मीदवार मैदान में है। आप अपने आप को कहाँ देखते हैं और कितनी जीत और मेहनत और करेंगे बचे हुए तीन दिनों में?
देखो सर जी, बात ऐसा है कि उम्मीदवार हर आदमी को मतलब इसका हर आदमी को मतलब एक इसमें चुनाव लड़ने का अधिकार है और इसमें हर आदमी अपने आप को बड़ा समझता है। अगर किसी के पास में सौ वोट है वो भी जीत मानता है, हज़ार वोट है वो भी जीत मानता है। लेकिन मैं सबसे बड़ी मैं एक जीत ये मानता हूँ कि जो मेरी जनता मेरे साथ में है, अस्सी परसेंट नब्बे परसेंट पूरी जनता मेरे साथ में है। ये ज, ये जीत मेरी नहीं है, ये जनता की जीत है। और ये जनता की जीत इसीलिए है कि मैंने पिछले टाइम में साइड में रह कर के ठेकेदारी के रूप में मैंने जनता को जो लाभ दिया है, जनता को मैंने जो मेरा टाइम दिया है उसको देखते हुए और मुझे हंड्रेड परसेंट एक सौ तीस परसेंट मुझे उम्मीद है कि जनता का मेरे साथ है और जनता का साथ रहा तो इंशाअल्लाह मुझे कामयाबी मिलेगी और मुझे नहीं, ये इस जनता को मिलेगी। और मैं इसी बात को लेकर के आज मैं मैदान में उतरा हूँ। आज सर जी एक चीज़ और है, आज तक जो भी सरपंच आया है कोई जनता ने किसी ने सवाल नहीं किया और ना सरपंच ने आगे की योजना के बारे में कुछ बताया। लेकिन एक मेरे पास में एक ऐसा मिशन है, क्योंकि मैं सात साल से इसी काम से इस, इस जॉब से मैं जुड़ा हूँ कि एक महानरेगा एक ऐसा जॉब है कि उसमें इतना बड़ा भंडार है कि उसमें चाहे जितनी आप घोषणा कर सकते हो। और मेरा ध्येय है कि आने वाले पहले सत्र में मैं एक करोड़ का काम मेरी पंचायत को ला करके मैं सामने करूँगा और उसका पैसा कभी भी आए कैसा भी आए, ये मेरा मतलब खुला वादा है जनता के सामने।
यह है भंवरू खां जो छापरी खुर्द पंचायत से सरपंच के उम्मीदवार है। दस सरपंचों में से सबसे मजबूत ये सरपंच के रूप में दिखाई दे रहे हैं। कुछ कार्यकर्ता भी हमारे साथ हैं जिनसे पूछते हैं कि आप किन मुद्दों पे भंवरू खां के साथ खड़े हैं और आने वाले सरपंच से आप क्या उम्मीद करते हैं। क्या कहना चाहेंगे आप?
पसंद बताओ।
आप बताइए। बता रहे।
हम कहना चाहते हैं कि आज तक जो सरपंच आया है वो तीनों पंचायतों को अंधेरे में रखा है और इनको मजबूत इसलिए मानते हैं कि इनको सात साल का एक्सपीरियंस है और PWD ठेकेदार है। हर तरीके से बजट लाने का इनको मालूम है, हर गलियां इनको मालूम है कि भाई पंचायत में क्या क्या लाना है, कहाँ कहाँ लगाना है, कैसे कैसे इनको लाभ देना है, ये सब रास्ते इनको मालूम है। इस वजह से इनको आगे लाए हैं और आगे हमारा मिशन यही है कि इनके साथ में रह के और तीनों गांवों को विकास की तरफ विकास कराने के साथ रहेंगे और ये हमारा साथ देंगे।
हमारे साथ एक और कार्यकर्ता हैं, इनसे पूछते हैं कि आप भंवरू खां के साथ क्यों खड़े हैं और क्या इनसे उम्मीद रखते हैं।
देखिए, इनके जितने भी कार्यकर्ता हैं वो पहली बार किसी सरपंच के साथ में हुए हैं। हमारी छापरी पंचायत की कंडीशन ये है कि ना तो ज़्यादा भीड़ होती है, ना कोई ज़्यादा समर्थन होता है, ना कोई कुछ ज़्यादा राजनीति होती है। हमारे यहाँ पर कुछ लोग मिलके एक सरपंच का चुनाव कर देते हैं और वो बात सराहनीय है, लेकिन जब पाँच साल की कंडीशन हम देखते हैं, काम कितना हुआ, कौन सी गलियां हुई, कौन से रास्ते हुए, रोड लाइट लगी कि नहीं, तो ये चीज़ें देखने के बाद इस बार मैं खुद अयूब सागर जैसे सभी लोग मुझे जानते हैं, मैं पाँच सात पंचायतों में क्लोज, बहुत क्लोज जुड़ा हूँ और डीडवाना तहसील में लगभग घुमा हूँ। तो इनकी पंचायतें जैसे सात आठ पंचायतें, जैसे बेरी खुर्द बहुत बड़ी पंचायत है, दौलतपुरा बहुत बड़ी है, मौलासर है, तो इनके ठेके वहाँ पर चले। तो मैं जहाँ भी गया मैंने पूछा कि भाई ये काम किसने करवाया, तो ये कहा यार ये काम तो आपके भंवरू खान जी ने करवाया है। बेरी के अंदर आज तक काम चल रहा है, उसकी कंडीशन ये है कि रोड लाइट लग रही है, उसके अलावा रास्ते बन रहे हैं, तो वहाँ भी यही कंडीशन, भंवरू खान जी का नाम है। दौलतपुरा जाता हूँ तो वहाँ भी यही कंडीशन है। तो हम लोगों ने, नौजवानों ने, बुजुर्गों ने, हम लोगों ने ये सोच के कि यार जब सात सात आठ आठ पंचायतें रोशन हो सकती है इनके काम से, तो हमारी तो बहुत छोटी पंचायत है, इस छोटी सी पंचायत में अगर हम ऐसे इंसान को अगर लेके आए तो हो सकता है हमारा काम बहुत बेहतर हो और हम भी अपना काम, हम भी अपना नाम ऊंचा कर सकें। तो जब ऐसा हीरा हमारे पास मौजूद है तो हम बाहर की उम्मीदें क्यों करें। तो ये कहना चाहता हूँ कि भाई सभी गांव वालों से भी कहना चाहता हूँ, पंचायत के जितने सदस्य हैं, सम्मानीय सदस्य, सबसे कहना चाहता हूँ कि कम से कम ऐसे इंसान को चुने जो दिखता हो, काम करवाता हो और जो यहाँ रहता हो।
तो इसके अलावा हम ये सोच के चलेंगे ये कहाँ का है, वहाँ आएगा या काम करवाएगा नहीं करवा, किसी चीज़ से उम्मीद हम उसी से कर सकते हैं जिसके पास कुछ हो। वो एक प्रेम चोपड़ा की एक बहुत मतलब एक डायलॉग है, नंगा नहाएगा क्या और निचोड़ेगा क्या। अगर कुछ होगा ही नहीं तो इंसान क्या करेगा। तो हमने तो जितने भी हम लोग इनके काम को देख के प्रभावित हुए हैं और गांव में एक नहीं 80 परसेंट सही बात है, ये सत्तर अस्सी परसेंट इनके साथ में है। और मैं तो ये चाहता हूं कि जो बीस परसेंट लोग बाकी हैं वो भी इनके साथ में जुड़े और एक मजबूत पंचायत में एक मजबूत सरपंच लेके आए। शुक्रिया।
ये थे छापरी पंचायत के उम्मीदवार के रूप में जो जनता के सामने आए हैं भंवरू खां। साथ ही उनके कार्यकर्ताओं की भीड़ आपको अपने आप एक संदेश देती है कि किस पोजीशन पर ये खड़े हैं और आने वाली सत्रह तारीख को जो मतदान होने वाला है, मतदान के दिन जनता इन्हें क्या संदेश देगी अपने मत के द्वारा। आने वाली सत्रह तारीख को जो परिणाम आएगा वो साबित करेगा कि छापरी पंचायत कितना विकास करेगी और कैसे व्यक्ति को अपने सरपंच के रूप में चुनती है। भंवरू खां का कहना है कि वो अपनी पंचायत को आधुनिक युवाओं के अनुसार ढालने की कोशिश करेंगे और आधुनिक जो सुविधाएं वो पूरी पंचायत में देने की पूरी कोशिश करेंगे। कैमरामैन आसिफ के साथ हनीफ खान, डीडवाना।